हलो, नमस्कार, संगीतानजली मीजिक स्कूल में आप सब का स्वागत है, मैं अजेजा, आज मैं आपको नागिन धून सिखाने जा रहा हूँ, बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया है नागिन धून सिखाने के लिए, तो उसमें मेरा मंडोले, मेरा तंडोले रे, वो गाना मंडोले, तंडोले, उसी गाने को मैं आपको बता रहा हूँ और उसके धून को बता रहा हूँ, तो आप उसका आनंद ले सकते हैं, ठीक है, तो मैं कोशिस करूँगा कि आपको उसके सारे टिप्स मैं दे सकों, तो आईए शुरू करते हैं, C-sharp से मैं उसे बजाने जा रह तो आप उसे mix कह सकते हैं, वैसे काफी राग का स्वरूप गा और नी कोमल से है, लेकिन थोड़ा बहुत उसमें, कोमल धा भी यूज़ है और शुद्ध गा भी यूज़ है, तो उसे mix कर दिया गया है, तो आईए, सुनते हैं, यह C-sharp से है, यहां से शुरू करते हैं, और मैं आपको notation बताऊंगा, आप notation पूरा लिखने पहले, एक-एक piece मैं पहले आपको बताता हूँ, क्योंकि इसमें जो music है, वो main है, यह कोई भजन नहीं है, जो शब्द माइने रखता है, इसमें धुन माइने रखता है, क्योंकि जब हम नागिन धुन बजाते हैं, तो उसमे music जो है, वो ही सबसे ज़्यादे माइने रखता है, तो इसलिए मैं उसी को ध्यान में रख करके आपको बताने जा रहा हूँ, इसमें एक trick और मैं बताता हूँ आपको, जब आप harmonium बजाते हैं, तो harmonium में एक stopper होता है, जो base note होता है, जो harmonium के इधर शुरू में, आप जाए, जैसे इसको देखिए, यह आवाज आ रही है न, तो यह है C sharp का base note, तो वो आप अगर keys नहीं भी बजा रहे हैं, फिर भी वो आवाज आ रही है, तो चुकि बीन का जो एक style होता है, बीन की जो आवाज होती है, उसमें अगर आप यह base note खोल करके फिर आप अगर बज पाव आता है, जो बीन का जो effect होता है, वो आता है, और फिर harmonium बजाने में भी इसमें एक technique है, कि जब आप एक स्वर ले रहे होते हैं, तो दूसरे स्वर पर हलका हलका touch होता रहता है finger, तो आपको मैं वो भी बताऊंगा, कैसे होता है वो, तो आप कोशिस करेंगे उसको करन ठीक है, तो सबसे पहले आईए, सबसे पहला music आप इसे सीख लिजिए, इसमें है, रे सा गसा रे नी सा ली, नी कोमल है इधर, बजेगा, रे सा गसा रे नी सा ली, रे सा गसा रे नी सा, और दूसरे बार सापत, रुक सकते हैं, तो ये continuous, चार बार, आठ बार बजा हुआ है, तो आप इसे बजा सकते हैं, इस तरह से, ठेक है, दूसरा music जो है, वो है, तीन बार धापा, ठेक है? तीन बार फिर पामा पामा गरिषा पामा पामा दो बार है पामा पामा गरिषा और फिर वही म्यूजिक शुरू होगा अब यह दोनों म्यूजिक को मैं आपको बजा के सुना रहा हूँ जरह द्यांद से देखा अब यह दोनों म्यूजिक को मैं आपको बजाएंद से देखा म्यूजिक जो हम पराग्राप शुरू करते हैं उससे पहले जो मन डोले मेरा तंडोले से पहले एक और उसे आप समझ जले हैं वह है पापा मागा दो बार पापा मागा पापा मागा धाधा पामा धाधा पामा नी नी धापा नी धापा नी धापा सा नी धापा नी धापा मा धापा मागा पामा गैरे मा गैरे सा गैरे सा नी सा फिर से आप नोट करें से पापा मागा पापा मागा दो बार धा धा पामा धा धा पामा दो बार नी नी धापा नी धापा दो बार फिर डबल स्पीड में चलेगा सानी धापा सानी धापा सानी धापा नी धापा मा धापा मागा पामा गरे मागरे सा गरे सा नी सा यहाँ पर शुद्धनी यूज हुआ है मेरे खयास है और उसके बाद फिर जुड जाएगा पहले वाले म्यूजिक से ठीक है अब दूसरे म्यूजिक को एक बार फिर से सुनिए पूरी तरह को लुपनी पुछू का बार पिर म्यूना जा तरह अब यहां से शुरू होगा मन दोले मेरा दिल का मेरे दिल का रया करार सासा नीधा नी कोमल है और धा शुद्ध है लोवर नी लोवर धा ठीक है मन दोले मन दोले मेरा कंडोले मेरे दिल का गया करार क्यों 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 धासा साथ कोण बजाए रे रे गागा कोण बजाए वा सूरी आख अब इसे पूरी तरह मैं सुनाता हूँ मन दोले मेरे दंडोले मेरे दिल का गया करार रे कौन बजाए बासरिया ठीक है अब इसे बजाने के बार फिर वही म्यूजिक शुरू हो जाता है ठीक है अब इसके आगे जो म्यूजिक है वो है जब आप मन दोले गाते हैं उसके बाद लास्ट में मन दोले मेरा दंडोले मेरे दिल का गया करार रे कौन बजाए बासरिया अब ये नोट्स आप लिखे ले रेधा रेधासा रेधासा रे मागा या पर शुद्ध गप्रियोग है आप देखें ज्यान से रेधासारे मागा सारे मागा दो बार सारे मागा सारे मागा फिर दो पार्ट में आप इसे याद कर ले रेधासारे मागा सारे मागा एक पाट यह, दो बार सारे मागा, सारे मागा है उसमें, और दूसरे पाट ने, सारे गारे, यहां कोमलगा है, सारे गारे, गारे साथ और इस म्यूजिक को दो बार बजाएंगे, अब देखिए मैं इसे अच्छी तरह बजाता हूँ करार ने, मोन बजाएंगे, बासुरियां अब अंतरा शुरू करेंगे, और वो इस तरह है मधूर मधूर सपनों में देखे मैंने राह नवेली अब इसके नोट्स को आप समझ लें मधूर पापा, मधूर धाधासा, सपनों सासाथ निनी सपनों में धापा देखे, धाधा निनी मैंने फिर धाधानी नी, धाधानी नी राह धापानी नवेली अब इसे पूरी तरह इस तरह बचाएंगे मधूर मधूर सपनों में देखे मैंने राह नवेली इसके बाद एक म्यूजिक है यहाँ, और वो है पापा धानी सानी, पापा धानी सानी धापा, धापा मानी धापा तो इसे अच्छी तरह याद कर लें अब उसके बाद फिर आप गाते हैं मधूर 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 सपनों में देखे मैंने राह नवेली अब यहाँ एक छोटा सा फिलर आता है, दूसरी पंती से पहले, वो है धारे सारे निसा धनी छोड़ चली छोड़ चली में, छोड़ चली में, लाज का पहरा जाने कहाँ अकेली चली में जाने यहाँ गौर करें यहाँ पर बहुत ही अच्छा है धुन आया है छोड़ चली में, लाज का पहरा जाने कहाँ अकेली चली में, जाने कहाँ रेसागा को मलगा कहाँ अकेली ठीक है? और इसके बाद भी एक म्यूजिक आता है और वो म्यूजिक इस तरह से हम बजाएंगे तो छोड़ चली जब गाते हैं फिर मन डोले जैसे हम गाते हैं ठीक उसी तरह इस बंक्ति को गाएंगे रस घोले धुन मोह गोले जैसे ठंडी पड़े फुहार रे और फिर म्यूजिक आता है फिर से एक बार देख लोगे सानिधा पाव सानिधा पामा पामा गारे सा रस घोले धुन मोह गोले जैसे ठंडी पड़े फुहार रे वान बजाए बासुरिया फिर वही म्यूजिक आता है मन दोले मेरा तंडोले मेरे दिल का गया करार रे कौन बजाए बासुरिया ठीक है और इसके बाद फिर वही म्यूजिक बजाएंगे जो हम पैराग्राप्स शुरू करने से बजाए थे अंतरा का जो हम शुरू किये थे मधूर मधूर उससे पहले एक म्यूजिक जो मैं आपको बताया वही म्यूजिक फिर बजेगा वो है ये अब चलेगा दूसरे अंतरे को हम गाएंगे कदम कदम पर और ये बिल्कुल उसी तरह ट्यून है जैसे मधूर मधूर हम गाएंगे पहले पैराग्रापको कदम कदम पर रंग सुनहरा ये किसने बिखराया नागन का मन बस करने को नागन का मन बस करने ये कोन सपेरा आया यहां पर वश है मैं बस बोले जा रहा हूँ नागन का मन बस करने ये कोन सपेरा आया ना जाने जिस तरह से पहले पैराग्राप में पहले अंतरे में किये थे ना जाने कोन सपेरा आया और फिर दूसरी लाइन यहां से सुरू करेंगे पगडोले दिल यूँ बोले तेरा लेके होके रहा यह हो गया पूरे अस्थाई और अंतरे का म्यूजिक एक बार मैं इसे म्यूजिक के साथ थोड़ा सा बजा देता हूँ चुकि मुझे शब्द याद नहीं है मुझे बीच बीच में शब्द को देखना पड़ता है तो मैं ध्यान उधर चला जाता है मेरा इस तरह से यह शुरू होगा और देखिए एक और चीज मैं बताना चाहूँगा जब हम कोई भी नोट्स को बजाते हैं तो देखिए ये दूसरे फिंगर से दूसरे उंगली से जो है हम किसी दूसरे नोट को हिट करते रहते हैं तो वो एक बीन बजने का जो है एक प्रभाव डालता है उसे देखें ध्यान से देखें किसी दूसरे उसरे उने का जो है किसी दूसरे नोट करते हैं मेरे दिल का गया करार रे कौन बजाए बासुरिया मन डोले मेरा तन डोले मेरे दिल का गया करार रे कौन बजाए बासुरिया अब दूसरे म्यूजिक को यहां से बजाएंगे मन डोले मेरा तन डोले मेरे दिल का गया करार रे अच्छा अब जो है मैं आपको एक बार सभी म्यूजिक के साथ रुकरुक करके ही पूरे धुन को गा देता हूं ताकि आप समझ पाएंगे किस तरह से उसे गाना है यहां से शुरू करते हैं करता है झाल झाल मन दोले मेरा, तंदोले मेरे, दिल का गया करार रे, योन बजाए बासरिया, मन दोले मेरा, तंदोले मेरा, दिल का गया करार रे, योन बजाए बासरिया, झाल झाल मधूर मधूर, सपनों में देखे, मैंने राह न वेले मधूर, मधूर, सपनों में देखे, मैंने राह न वेले मधूर, मधूर, सपनों में देखे, मैंने राह न वेले छोड़, चली मैं लाज का पहरा, जाने कहां अकेले यसे भोले मून बोले, जैसे फंदी पड़े फुहार रे, वोन वजाए बासरिया, कराए बासरिया, जैसे भोले में देखे, मैंने राह तर्थर, स्नु नह वेले चिनो, येले मधूर, से मका अज़ 6 door का रवेले येले oppositeना, आसरिया, मैंने वेले कदम कदम पर रंग सुनहरा ये किसने बिख्राया नागन का मन वश करने ये कौन सपेरा आया न जाने कौन सपेरा आया रस्पग डोले दिल यूं बोले तेरा हो के रहा शिकार रे कौन बजाए बासरे मन जोले मेरा तंडोले मेरे दिल का गया स्री करार रे और लास्क में इसे थोड़ा तेज कर देंगे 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 और इस तरह से ये नागिंधुन बजता है तो आप इसे बहुत ही आराम से धीरे धीरे एक-एक पंक्ती को याद करें मैं ये जरूर बताता हूँ, हर वीडियो में बताता हूँ कि आप एक-एक पंक्ती को पूरी तरह तयार कर लें और उसके बाद ही आप आगे बढ़ें, दूसरी पंक्ती को करें ऐसा नहीं कि जैसे इस वीडियो में पूरे गाने को बताया गया है तो आप एक एक लाइन को एकदम करते चले जाएं साथ के साथ तो आप perfection नहीं ला पाएंगे और आप बहुत गलतियां करेंगे उसमें तो यह लिए एक पंग्ती में एक music को जो मैं notation बताया हूँ आपको वो notation लिख लें और फिर उसे बजाने की कोशिस करें और देखें कि सही बज रहा है या नहीं अगर आप सुनेंगे खुद भी आप सोच सकेंगे थोड़ा कि वो सही बज रहा है या नहीं और नहीं तो बाद में वीडियो में देख करके उसे देखा जा सकता है कि exactly उसी तरह बजा रहे हैं जैसे मैं बताया हूँ या नहीं ठीक है तो इसे आप बजाए और अच्छा से practice करें और music का आनन्द लें ठीक है फिर मैं दूसरे वीडियो में आप से मिलूँगा तब तक के लिए नमस्कार